हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो सेशन में हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं iit jam counselling क्या है, iit jam counselling में कौन-कौन सी स्टेप हमें फॉलो करनी होगी, क्या-क्या सावधानियां हमें बरतनी होगी और iit jam counselling का पूरा प्रोसेस क्या है, हमें कब तक आईआईटीज की ओर से ऑफर लेटर मिल जाएगा। तो स्टूडेंट्स, चैनल पे नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अदरवाइज वीडियो पे आप लास्ट तक बने रहे। सारे डाउट जो भी हैं आपके काउंसलिंग के रिगार्डिंग पूरे डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। इसके बावजूद भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। तो स्टूडेंट्स, iit jam counselling उन स्टूडेंट्स के लिए है जो iit jam rank के थ्रू, iit jam rank के थ्रू किसी भी आईआईटीज में एडमिशन लेना चाहते हैं। अगर आप NIT के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आप NIT में एडमिशन लेना चाहते हैं, तब आपको iit jam counselling participate नहीं करनी है, तब आपको सीसीएमएन काउंसलिंग पार्टिसिपेट करनी होगी। अगर आपका रैंक अच्छा है या फिर आपको लगता है कि मुझे आईआईटी मिल सकता है, या फिर लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग आपने एनालिसिस कर लिया होगा कि मेरे को आईआईटी मिल सकती है, फिर मेरे पास चांस है, तो बिल्कुल आप iit jam counselling participate कीजिए। हालांकि आप डिफरेंट डिफरेंट कोर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, जॉइंट पीएचडी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं आईआईटीज में, या ड्यूल डिग्री प्रोग्राम या पीएचडी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी टेक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी प्लस एमटेक के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और सभी कोर्सेज के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो आप जिन भी कोर्सेज में आप एलिजिबल हैं उन सभी कोर्सेज के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। choice filling order क्या होगा इसका भी वीडियो आपको बहुत जल्द मिल जाएगा स्टूडेंट्स। तो बात करते हैं iit jam counselling के प्रोसेस को लेकर। तो स्टूडेंट्स, आपका iit jam counselling का जो प्रोसेस है, Admission form है, वो आपके 11 अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं, जैसा कि आपने ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक भी किया होगा। और इनका जो लास्ट डेट है अभी करंट टाइम में वो 11 मई है। हो सकता है कुछ वीक या 4-5 दिन एक्सटेंड हो सकती है, लेकिन आपका एक महीना आपके पास सफिशियंट है, आप इसमें Admission form को फिलअप कर सकते हैं। आपके दिमाग में यह भी सवाल आ रहा होगा कि सर Admission form में क्या सबमिट करना होगा, कैसे सबमिट करना होगा। तो स्टूडेंट्स, जब Admission form आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा 11 अप्रैल से, तब मैं आपको ट्यूटोरियल वीडियो आपको बना के प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि उसमें देख के आप पूरा Admission form फिलअप कर पाएंगे। लेकिन क्या करना होगा वो हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, आप अपनी category को चेंज कर सकते हैं उस टाइम में। अगर आपने कुछ गलतियां की है तो Admission form में आप सुधार सकते हैं। जैसे मानो आपने category चेंज करना चाहते हैं तो आप Admission form में आप चेंज कर सकते हैं। आपने अगर अपनी डिग्री का discipline अगर आपने गलत फील कर दिया है तो आप अपनी डिग्री का discipline ठीक कर सकते हैं अच्छे से, क्योंकि उस टाइम पे आपको पता नहीं होगा। इसके साथ स्टूडेंट्स, आपका मान लो आप आपका जो ग्रेजुएशन है वो अपेयरिंग था और आपने पास कर दिया, या फिर आप पास थे और आपने अपेयरिंग कर दिया, तो इन तमाम जो गलतियां हुई है आपकी उनको आप सुधार कर पाएंगे। इसके साथ ही आपको एक category सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। Admission form के टाइम में आपको क्या करना होगा, category सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। category सर्टिफिकेट उन स्टूडेंट्स को जिन जिनका रिजर्व category जैसे S C, S T, E W S, O B C को उनका category सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। category सर्टिफिकेट का भी मैंने आपको स्पेशल वीडियो बना दी है। और आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। सबसे पहले मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि Admission form में आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। अगर आपने गलती से कुछ गलत इन्फॉर्मेशन या गलत डाटा सबमिट कर दिया तो वो आसानी से ठीक नहीं होगा। हालांकि ठीक हो जाएगा, लेकिन आपको काफ़ी जो है डिफिकल्ट प्रोसेस को आपको फॉलो करना होगा। तो 11 मई लास्ट डेट है, आराम से आपको Admission form submit करना है। Admission form submit करने के बाद में आपको लास्ट में जो लास्ट स्टेप है वो आपको मिलेगी choice filling order की, यानी Admission form का जो एक स्टेप है, लास्ट का स्टेप होगा आपका choice filling order. तो आपको आप कौन कौन से प्रोग्राम में एलिजिबल है, कौन कौन से आईआईटी में आप एलिजिबल है, क्योंकि स-, आपको सभी आईआईटीज़ का या सभी सब्जेक्ट के लिए आपको choice filling order कैसे सेट करना उसका भी आपको वीडियो मिल जाएगा चैनल पे। लेकिन अभी आपको मैं बता रहा हूँ कि आपको आप, आप भी सेट कर सकते हैं कि आप कौन-कौन से आईआईटीज़ में एलिजिबल हैं और उन आईआईटीज़ के कौन-कौन से प्रोग्राम में एलिजिबल हैं, उनमें आपको जो है सेट करना है। आपकी फर्स्ट चॉइस क्या है उसको फर्स्ट पे रखना है, सेकंड चॉइस क्या है उसको सेकंड पे रखना है, थर्ड चॉइस क्या है वो आपको थर्ड नंबर पर रखना है। अब वो अलग-अलग स्टूडेंट की अलग-अलग चॉइस होती है। मान लो कोई स्टूडेंट प्लेसमेंट वाली आईआईटीज़ में जाना चाहता है, कोई स्टूडेंट रिसर्च वाली या जो अच्छी फैकल्टी है वहाँ पर अच्छा एजुकेशन मिलता है उन तरह की आईआईटी में जाना चाहते हैं, या फिर कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको न्यू आईआईटी मिलने वाले हैं तो वो भी टॉप टू लोअर आईआईटीज़ को रख सकते हैं। जब आप Admission form में choice filling order को सबमिट कर देंगे, जब आप Admission form को सबमिट कर देंगे तो आपका choice filling order है वो भी आपका जो स्टूडेंट सबमिट हो जाएगा और आपको टाइम मिलेगा, तो आपका choice filling order है उसको चेंज करने का भी आपके पास टाइम मिलेगा। जब 11 मई मान लो लास्ट डेट है तो उसके बाद में स्टूडेंट्स आपका 1 जून को, आपका 1 जून को क्या आएगा, फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आएगा, फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट होगा कि फर्स्ट राउंड में कौन-कौन से स्टूडेंट को आईआईटीज़ में सीट मिल चुकी है। अब फर्स्ट राउंड आने के बाद में आपको क्या करना होगा, अगर स्टूडेंट्स आपके पास 3 चांस रहेंगे, आप सीट को अपग्रेड, अपग्रेड कर सकते हो, सीट को क्या कर सकते हो, अपग्रेड कर सकते हो। मान लो आपको आईआईटी जोधपुर मिल गया और आप चाहते हो कि मेरे को अच्छा आईआईटी मिले, गुवाहाटी, रुड़की, खड़गपुर मिले, तो आप अपग्रेड कर सकते हो। आपको कानपुर मिल गया, आप चाहते हो कि मेरे को बॉम्बे मिले, तो आपको अपग्रेड करना होगा। अपग्रेड कहाँ तक कर सकते हैं आप, लास्ट राउंड तक आप अपग्रेड कर सकते हैं सीट को। कब तक, लास्ट राउंड तक। अगर आपको मान लो आपकी फर्स्ट चॉइस मिल गई, आपकी पसंद की आईआईटी मिल गई, तो आप अपनी सीट को क्या कर सकते हो, फ्रीज कर सकते हो। क्या कर सकते हो, आप अपनी सीट को फ्रीज कर सकते हो। या फिर मान लो आपको आपकी जो आईआईटी मिली है वो आपको पसंद नहीं है, आप ये बोल, आप ये कहना चाहोगे कि मेरे को ये किसी भी हालत में ये आईआईटी मेरे को पसंद नहीं है, तो आप उस आईआईटीज़ को आप क्या कर सकते हो, आप उसको सरेंडर कर सकते हो। क्या कर सकते हो, सरेंडर कर सकते हो और अगले राउंड को पार्टिसिपेट कर सकते हो। इसके साथ ही अपनी सीट को आप विड्रॉल भी कर सकते हो। अगर आपको किसी भी राउंड में कोई भी सीट अलॉट होती है, उस सीट को या तो आप अपग्रेड करोगे या फिर उसको फ्रीज करोगे, तो स्टूडेंट्स आपको seat acceptance fee भी आपको पे करनी होती है। क्या करनी होती है, seat acceptance fee भी आपको पे करनी होती है। Seat acceptance fee कितनी है, दस हज़ार रुपये है ई डब्ल्यू एस, ओ बी सी और जनरल के लिए, और एस सी एस टी के लिए पाँच हज़ार रुपये आपको पे करनी होती है। अगर आप सीट को विड्रॉल करते हैं किसी राउंड में, तब स्टूडेंट्स आपकी जो seat acceptance fee है वो आपको वापस रिफंड हो जाएगी। अगर आप सरेंडर करेंगे तब आपको स्टूडेंट जो है seat acceptance fee पे करने की आवश्यकता नहीं है। जब आप seat acceptance fee पे कर देते हैं उसके बाद में स्टूडेंट्स आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं। क्या करने होते हैं, आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं, जिसमें आपका एजुकेशनल डॉक्यूमेंट आ गया। अगर category सर्टिफिकेट आपने पहले सबमिट कर दिया तो फिर से सबमिट करने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके साथ ही आपको एक नेशनलिटी सर्टिफिकेट अपलोड करना होता है, जैसे Aadhaar card, licence, passport, voter ID, इसमें से कोई एक।
ये डॉक्यूमेंट स्टूडेंट्स आपको सबमिट करने होते हैं और ये डॉक्यूमेंट सबमिट करने का आपको तीन से चार दिन का टाइम मिलता है। उसके बाद में आपको जो भी आईआईटी मिलती है वहाँ से भी आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरीफाई होते हैं। दो स्टेप में आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई होते हैं और स्टूडेंट डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद में भी आपको ये चांस मिलेगा सीट को अपग्रेड करने का या फ्रीज करने का या विड्रॉल करने का स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट ये प्रोसेस जो है सभी राउंड में यही प्रोसेस रहेगा। इसके बाद में आपके तीन राउंड या चार राउंड आपके कंप्लीट होने के बाद में किसी आईआईटी में मान लो कोई सीटें खाली रह गई या किसी स्टूडेंट का एडमिशन कैंसिल हो गया किसी वजह से, या कोई स्टूडेंट तो न्यू आईआईटी को छोड़ के टॉप एनआईटी में चला गया, तो ऐसी कंडीशन में जो सीटें खाली रह जाती है उनके लिए स्पॉट राउंड होते हैं। स्पॉट राउंड क्या होते हैं इसका भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना दिया, आप चैनल पे आके प्लीज़ एक बार ज़रूर विजिट कीजिए। ये प्रोसेस रहेगा और आपको फाइनली कोई भी इंस्टीट्यूट अलॉट हो जाता है, मान लो कोई आईआईटी आपको अलॉट हो गया, उसके बाद में क्या होगा आपका जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगा। क्या होगा आपका ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगा। जो भी आपको आईआईटी मिला है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको फिर से डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने होते हैं। एक बार तो iit jam counselling में आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने होते हैं, उसके बाद में जो आईआईटी आपको मिला है उस आईआईटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने होते हैं, उसको बोलते हैं ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या ऑनलाइन रिपोर्टिंग। उसके बाद में आपको पहले सेमेस्टर की फ़ीस पे करनी होती है और तब तक स्टूडेंट्स आपको आईआईटीज़ की ओर से ईमेल पर आपको ऑफर लेटर आ जाता है, जिसके बेस पे आप ये मान सकते हो कि मेरा आईआईटीज़ में जो है एडमिशन कंफर्म हो गया है और आप अपने जो भी दोस्तों को, रिश्तेदारों को, आपके दुश्मनों को अनाउंस कर सकते हैं कि मेरे को अच्छा आईआईटी मिल चुका है। तो स्टूडेंट्स ये प्रोसेस रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। स्टूडेंट्स अगर आप भी पूरे काउंसलिंग प्रोसेस में प्रॉपर गाइडेंस, ऑथेंटिक कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, स्टेप बाय स्टेप पूरा हेल्प और सपोर्ट आप हमारा लेना चाहते हैं, या फिर पर्सनल कॉल करके आप अपने डाउट्स क्लियर करना चाहते हैं कॉलेज को लेकर, कट ऑफ को लेकर, प्लेसमेंट को लेकर, कोर्स की अपॉर्चुनिटी को लेकर, अलग अलग कोर्सेज हैं उनमें क्या क्या एडवांटेज है, उनमें क्या क्या करियर अपॉर्चुनिटी है, इनको लेकर आप अगर डिस्कस करना चाहते हैं या फिर पूरा काउंसलिंग प्रोसेस आप हमारे निर्देशन में करवाना चाहते हैं, तो स्टूडेंट्स आप हमारी मेंबरशिप ले सकते हैं। अभी मेंबरशिप की जो प्राइसेस है वो बहुत कम है और तीस मार्च के बाद में हमारी प्राइसेस है वो बढ़ जाएगी। स्टूडेंट्स अगर आप हमारी मेंबरशिप बनाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको व्हाट्सअप नंबर मिल जाएंगे या फिर आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। हमारी मेंबरशिप लेने के बाद में या काउंसलिंग सर्विस में रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आपके पूरे काउंसलिंग प्रोसेस को हमारी टीम के द्वारा हैंडल किया जाएगा और स्टेप बाय स्टेप आपको प्रॉपर गाइडेंस मेरे द्वारा आपको मिलता रहेगा और जब चाहे आप मेरे से कॉन्टेक्ट कर सकते हो, आपको मेरे पर्सनल नंबर भी आपको मिल जाएंगे स्टूडेंट्स से। तो वेबसाइट पर अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हो तो वहाँ पर आपको बिल्कुल आपको फीस की रिसिप्ट मिलेगी, पूरा आपको एक बिल मिलेगा। और अदरवाइज़ आप और भी डिटेल लेना चाहते हैं रजिस्ट्रेशन को लेकर तो आप व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हो। और उसके बाद में स्टूडेंट्स आपको किसी प्रकार की कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कॉलेज कैसे चूज करनी है, कौन-कौन से कॉलेज में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करना है, कौन-कौन से कॉलेज में आप एलिजिबल है, पूरा काउंसलिंग प्रोसेस स्टूडेंट्स हम हैंडल करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपको।